जय हो, जय हो, जय हो, जय हो, जय हो मेरे प्यारे बब्बर शेरों और शेरनियों। बहुत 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 स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने इस प्यारे से लर्निंग प्लेटफॉर्म virtual vidyalaya में। आज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं, आज पचासवां दिन है जी, <laughs> 50th day of our very amazing 75 hard physics challenge. So that is why this, मतलब थोड़ा सा कुछ स्पेशल करने की कोशिश की। एंड uh, आज हम लोग क्या करने वाले हैं देखिएगा, ध्यान से पढ़िएगा, मजा आएगा आपको। So let us start, let us begin. ये चैप्टर के क्वेश्चंस को हम लोग पूरा कर लेते हैं भाई, क्या दिक्कत है, है ना। चार तक कर लिया था, पांचवा देख लेते हैं। A driver of a car traveling at 52 kilometer per hour applies the brake. Shade the area on the graph that represents the distance traveled by the car and which part of the graph represents uniform motion of the car. बढ़िया, देखिए एक कोई कार है, वो चले जा रही है और जो ड्राइवर है ब्रेक लगा रहा है, तो v वर्सेस टाइम ग्राफ देखते हैं। और यहां पे जो ये ग्राफ है ये ऐसा जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये क्या हो रहा है आपका, वेलोसिटी कम हो रही है ना, डिक्रीज कर रही है। अब देखो वेलोसिटी क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है टाइम के साथ, सही है। वेलोसिटी क्या कर रही है, डिक्रीज कर रही है टाइम के साथ। So the velocity is decreasing with time. समय के साथ में धीरे धीरे वेलोसिटी क्या करती जा रही है, डिक्रीज करती जा रही है, और इवेंचुअली क्या हो गई, जीरो पे चली गई, है ना। तो ग्राफ तो ये प्लॉट हो गया, राइट। अब स्ट्रेट लाइन है तो यूनिफॉर्मली डी एक्सेलरेट कर रहा है, बात खत्म। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ, चले आगे। A driver of car travelling, ठीक है 52 उसमें वहां पे प्लॉट कर देना चाहिए था। चलो नेक्स्ट देखते हैं अगला सवाल, अगला सवाल देखते हैं बच्चों। इसमें क्या ग्राफ बना हुआ नहीं है यार, बट ठीक है 7.10 ग्राफ इसमें है नहीं, मिस्टेक है। अगर आप लोगों के पास में है क्वेश्चन तो व्हाट्सएप का नंबर ऑलरेडी है, आप मुझे व्हाट्सएप करिए कीजिए ना अपने प्रॉब्लम्स को, क्या दिक्कत है, मैं डायरेक्टली आंसर भेज दूंगा। Next question, a ball is gently dropped from a height 20 meter. If its velocity increases uniformly at a rate of 10 meter per second square, velocity बढ़ती जा रही है, है ना, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर से, बिल्कुल सही बात है। With what velocity will it strike the ground and after what time will it strike the ground? ठीक है, 20 मीटर हाइट है और g की वैल्यू बेसिकली ये क्या दे दिया है, g की वैल्यू दे दी है, है ना।
तो नंबर सेवेंथ क्या क्या बोला है इसने, आ, जी की वैल्यू और ड्रॉप्ड बोला है। ड्रॉप्ड का मतलब फ्री फॉल, ड्रॉप्ड का मतलब क्या, फ्री फॉल भैया, सही बात है। ड्रॉप्ड का मतलब क्या है, फ्री फॉल। जी की वैल्यू ये है। अब हम लोग क्या करें, यहाँ पे हाइट दे रखी है कितनी, 20 मीटर है ना। तो देखिए सबसे पहली बात, हमें अगर टाइम मिल जाए तो हमारा काम हो जाएगा, है ना। तो क्या हो जाएगा, S बराबर U T plus half A T squared, ऐसे लिख सकते हो, है ना। S कितना है, 20 मीटर, इनिशियल वेलोसिटी तो जीरो थी, into time plus half into ten into, आप सोचोगे सर माइनस क्यों नहीं लिया, क्योंकि नीचे आ रही है ना, हाइट नीचे की तरफ ली है, खत्म बात, इंटू टी स्क्वायर्ड, ये तो जीरो हो गया, ये हो गया 5, सही है, क्लियर। तो five T squared equals twenty, यानी टी की वैल्यू कितनी आ गई, फोर, टी के स्क्वायर्ड की वैल्यू 4, यानी टी बराबर प्लस माइनस टू, तो ऑब्वियसली 2 सेकेंड, माइनस टू सेकेंड तो कुछ होता ही नहीं है। टी की वैल्यू क्या आ गई, 2 सेकेंड्स, टी की वैल्यू क्या आ गई, 2 सेकेंड्स, बात खत्म। हाँ या ना, अंडरस्टूड, बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट उसने पूछा है किस वेलोसिटी से, तो v बराबर u प्लस ए टी लिख सकते हो, है ना। V तो निकालनी है, u तो 0 थी, प्लस टेन इंटू टू, यानी कि 20 मीटर पर सेकेंड से। किससे स्ट्राइक करेगी, 20 मीटर पर सेकेंड से। लॉजिक क्लियर है। वेलोसिटी ऑफ स्ट्राइक क्या होगा, 20 मीटर पर सेकेंड, खत्म बात। आगे बढ़े, अगला सवाल। The speed time graph of a car is shown in figure 7.11a. Find how far does the car travel in the first 4 seconds. Shade the area on the graph that represents the distance traveled by the car. अरे यार इसका ग्राफ ही नहीं है, ये हमारे टाइपिस्ट को क्या निकालना पड़ेगा हमें लग रहा है। देखिए इसका ग्राफ ही नहीं दिए हैं, पता नहीं क्या कर रहे हैं। रियली सॉरी, मुझे फिर शर्मिंदा होना पड़ता है भाई। चलो कोई नहीं, ये भी भेज देना मुझे, ठीक है। अगला देख लेते हैं। State which of the following situations are possible and give an example for each of these. इनमें से कौन सा पॉसिबल है और हर एक के लिए क्या एग्जाम्पल देने को बोला है उसने, ठीक है। पहला है an object with a constant acceleration but zero velocity.
कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल है या नहीं है? सर देखने में तो नहीं लग रहा, लेकिन है। कैसे? कोई भी ऑब्जेक्ट है उसको हमने ऊपर फेंका, ऊपर की तरफ थ्रो किया, जब वो मैक्सिमम हाइट अटेन करेगा तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जा रही है? जीरो। तो उसकी वेलोसिटी क्या हो जा रही है? जीरो मैक्सिमम हाइट पे, लेकिन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी अभी भी नीचे लग रहा है जो कि कांस्टेंट है। So possible, is it clear? So ये क्या है? पॉसिबल, ठीक है, लिख देता हूं मैं। हम्म, ये क्या है? Possible, possible. Object at highest point when thrown up, सही, जीरो वेलोसिटी है लेकिन एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी उस पर हमेशा लगी हुई है। An object moving with an acceleration but with uniform velocity, ऐसा कैसे पॉसिबल है? पॉसिबल है। मान लो कोई सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है, तो जब भी वो सर्कुलर पाथ पे मूव कर रहा है तो हर पॉइंट पे उसके डायरेक्शन बदल रहे हैं ना, ये मैं बता चुका हूं आपको। क्या हर पॉइंट पे डायरेक्शन नहीं बदल रहा? At every point direction is changing. और चूंकि हर पॉइंट पे डायरेक्शन बदल रहा है तो हर पॉइंट पे डायरेक्शन के बदलने का क्या मतलब हुआ? हर पॉइंट पे डायरेक्शन के बदलने का ये मतलब हुआ मेरे भाई कि एक्सेलरेशन तो है, है ना, एक्सेलरेशन है, डायरेक्शन बदलने के लिए एक्सेलरेशन चाहिए, सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन कहते हैं उसे, और विद यूनिफॉर्म स्पीड, यूनिफॉर्म है उसकी, कांस्टेंट स्पीड के साथ, ठीक है। तो ये भी पॉसिबल है, this one is possible as well. An object moving in a certain direction with an acceleration in the perpendicular direction, ये कैसे पॉसिबल है? ये कैसे पॉसिबल है? तो जी हाँ, ये भी पॉसिबल है। अगेन सर्कुलर मोशन पे आ जाओ, अगेन आ जाओ सर्कुलर मोशन पे, देखो कैसे सर्कुलर मोशन, इसका भी आंसर क्या है? सर्कुलर मोशन। देखो ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है किससे? किसी डायरेक्शन में, और उसका एक्सेलरेशन हमेशा सेंटर की तरफ परपेंडिकुलर, तो ये परपेंडिकुलर हो गया ना। इज इट क्लियर? हमेशा एक सर्टेन डायरेक्शन में मूव कर रहा है और परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन के साथ, किसी भी पॉइंट पे देख लीजिए, हमेशा परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन के साथ। इज इट क्लियर? हमेशा परपेंडिकुलर एक्सेलरेशन के साथ टुवर्ड सेंटर। ओके जी, हाँ या ना? तो ये तीनों पॉसिबल हैं। दो का आंसर सर्कुलर मोशन है, एक का आंसर है an object at the topmost point when thrown upwards. An artificial satellite is moving in a circular orbit of radius itna. Calculate its speed if it takes 24 hours to revolve around the earth. अच्छा क्वेश्चन है, ट्राई करोगे? दो मिनट ट्राई करो, फिर तो मैं कराता ही हूं। ट्राई करो दो मिनट यार, ट्राई इट आउट, फिर मैं कराता हूं। ट्राई इट आउट प्लीज।
चले, हम्म, देखो कैसे होगा ये मैं बताता हूं, ये मिटा देते हैं। चलिए, इसमें क्या हो जाएगा, सर्कुलर ऑर्बिट है जिसमें रेडियस क्या है 42,250 किलोमीटर है ना। तो डिस्टेंस कितना हो जाएगा, कितना डिस्टेंस ट्रेवल करेगा एक बार में, 2 पाई आर, सही है, यानी 2 पाई इंटू 42,250 किलोमीटर, इतना डिस्टेंस हो गया। टाइम टेकन कितना हो गया, 24 आवर्स। तो इसको कैसे लिखोगे, 24 आवर्स 60 मिनट 60 सेकेंड, तो ये टोटल नंबर ऑफ सेकंड्स हो गए। तो स्पीड क्या हो जाएगी, डिस्टेंस पर यूनिट टाइम, सही बात है, distance per unit time, distance कितना है, 2 pi into forty two two fifty divided by 24 into 60 into 60। और जब आप इसे सॉल्व करोगे, क्योंकि मैं पहले सॉल्व कर चुका हूं इसे बहुत बार पढ़ाते समय, 3.07 किलोमीटर पर सेकेंड आंसर आ जाएगा। बहुत तेज है ये, 3.07 kilometre per second. Is it clear? हाँ या ना? समझ गए इस बात को? हम्म, कॉपी कर लो। चलो ठीक है यार, अब कौन सा चैप्टर, आई थिंक motion हो गया, लॉज ऑफ motion ना। नेक्स्ट हम लोग लॉज ऑफ motion, एक दिन का समय ले लो, यानी कल फिर समय देने आऊंगा, तो पहले से ही ट्राई कर लो, ठीक है ना। तो आज तो ये कर लेना NCERT सॉल्व, ठीक है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, love you all, please take care, peace.